हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है find the degree measure of an angle subtended at the centre of a circle of radius 28 centimetre by an arc of length 22 centimetre. तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको डिग्री फाइंड करनी है, ठीक है दोस्तों, आपको डिग्री फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम एक सर्कल बना लेते हैं क्योंकि सेंटर ऑफ सर्कल पर वो एंगल बनने वाला है, ठीक है। तो हम सबसे पहले एक सर्कल बना लेते हैं, ठीक है। तो हमने ये सर्कल बना लिया और उसका एक सेंटर है कहता है, तो हम मान लेते हैं सेंटर हमारे पास ओ है, ठीक है। फिर उसके बाद हमें हमारे पास क्या गिवन है दोस्तों, हमारे पास क्या गिवन है, हमारे पास रेडियस गिवन है, ठीक है। तो रेडियस की वैल्यू कितनी है दोस्तों, 28 सेंटीमीटर हमारे पास गिवन है। और कह रहा है कि यहाँ पर एक एंगल हमें फाइंड करना है, ठीक है, एंगल फाइंड करना है और हमारे पास आर्क की एक वैल्यू है, ठीक है दोस्तों, एक आर्क की वैल्यू है जो है हमारे पास 22 सेंटीमीटर। तो हम मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक हमारे पास एक आर्क है, ठीक है, और उसकी वैल्यू हमारे पास कितनी गिवन है, 22 सेंटीमीटर हमारे पास गिवन है, ठीक है दोस्तों, 22 सेंटीमीटर हमारे पास गिवन है। और ये भी एक आर होगा दोस्तों, ये भी एक रेडियस है और यहाँ पर हम मान लेते हैं हमारे पास अल्फ़ा है, ठीक है दोस्तों, अल्फ़ा है। तो हमें अल्फ़ा की ही वैल्यू यहाँ इस क्वेश्चन में हमें सिर्फ अल्फ़ा की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिए हम कैसे फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, हमारे पास यहाँ से यहाँ तक जो हमारा एक आर्क है उसका डिस्टेंस गिवन है, उसका डिस्टेंस कितना है दोस्तों, 22 सेंटीमीटर गिवन है। तो हम क्या करेंगे, हमें एंगल निकालनी है जो अल्फ़ा है। तो देखिए ये हमारे पास क्या है दोस्तों, ये रेडियस है, सर्कल होता है और यहाँ पर आता है तो हम उसे क्या कहते हैं दोस्तों, रेडियस कहते हैं, ठीक है। तो हमारे पास रेडियस है, कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सरकमफरेंस निकाल लेते हैं। अब सरकमफरेंस क्यों निकालेंगे, क्योंकि देखिए दोस्तों सरकमफरेंस निकालेंगे तो हमें 360 डिग्री उसके रिस्पेक्ट में मिल जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास 22 डिग्री हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, सरकमफरेंस निकाल लेंगे, ठीक है। सरकमफरेंस कितना है दोस्तों, टू पाई आर हमारे पास एक फॉर्मूला है सरकमफरेंस का, तो two twenty two by seven हमारे पास पाई होता है। और रेडियस कितना है दोस्तों हमारे पास, और रेडियस कितना है दोस्तों हमारे पास 28 है। तो सबसे पहले हम इसे कैंसिल कर लेंगे, देखिए सेवन वन ज़ा और सेवन फोर ज़ा, तो ये कितना आ जाएगा एट इंटू ट्वेंटी टू, तो ये कितना होता है देखिए सिक्स वन, तो देखिए सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर क्या है दोस्तों हमारे पास, वन सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर हमारे पास सरकमफ्रेंस आ चुका है। अब देखिए आपको पता है दोस्तों कि जो भी एंगल बनता है हमारे सर्कल में वो कितना होता है, 360 डिग्री का होता है, ठीक है। ये पूरा एंगल कितना होता है दोस्तों, अगर यहाँ से अगर आप पूरा घूम कर इसी पॉइंट पर आएंगे तो कितना होता है दोस्तों, 360 डिग्री होता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 360 डिग्री की हमारे पास वैल्यू है जो है हमारे पास सेवन सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर।
तो देखिए दोस्तों 360 डिग्री की हमारे पास वैल्यू है जो है हमारे पास 176 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमारे पास क्या है दोस्तों 22 सेंटीमीटर की हमें वैल्यू निकालनी है, 22 सेंटीमीटर की हमें वैल्यू निकालनी है। ये हमें 22 सेंटीमीटर में कितना एंगल आएगा उसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क है, उसके जगह पर हम एक्स कंसिडर कर लेते हैं। तो देखिए 360 sixty into twenty two is equal to one seventy six into x. अब देखिए दोस्तों अभी हमने 22 से मल्टीप्लाई किया था, तो देखिए ये 22 वन ज़ा और ये 22 एट ज़ा, 22 वन ज़ा और 22 एट ज़ा, ये हमारा 176 कैंसिल हो चुका है। अब क्या है दोस्तों देखिए ये यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये हमारा डिवाइड में चले जाएगा, ठीक है। तो 360 डिवाइड बाय 8, 360 डिवाइड बाय 8, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों देखिए अगर हम इसे डिवाइड करेंगे, देखिए 360 डिवाइड बाय 8 तो कितना हो जाएगा, देखिए फोर ज़ा थर्टी टू और ये फोर्टी और ये ज़ीरो, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो एक्स की वैल्यू कितनी है दोस्तों हमारे पास फोर्टी फाइव, यहाँ पर हमारी एक्स की वैल्यू आई। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले आपको सर्कमफ्रेंस निकाल लेना है। जो हमारा सर्कमफ्रेंस आया था वो 176 आया था। अब 176 किसके बराबर है दोस्तों, 360 के बराबर है। तो हमें 22 सेंटीमीटर पर ही वैल्यू निकालनी है जो हमारा अल्फा है और उसे ही हमें फाइंड करना है। तो हमने क्या कर लिया दोस्तों, फिर उसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके अल्फ़ा की वैल्यू निकाल ली जो हमारी 45 है। की वैल्यू कितनी है दोस्तों, 45 डिग्री हमारी अल्फ़ा की वैल्यू आई है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।